Blog स्टार्ट करने के पहले दिन से ही उस Blog को यूज़ करके या उस Blog को दिखा के आप कैसे पहले दिन से ही Blogging से Earning शुरू कर सकते हो। अब गाइज ये तो आप सभी लोगों को पता है, जब भी, भी एक आप Blog स्टार्ट करते हो या Blogging जर्नी आप स्टार्ट करते हो तो डिपेंड करता है किस तरीके के कंपटीशन में आप काम कर रहे हो, किस तरीके के निश में आप काम कर रहे हो। और अगर ऑन एन एवरेज मान के चले तो आप लेके चलो कि छः महीने, आठ महीने या फिर एक साल लग सकता है आपको Blog से Earning करने में, ठीक है। तो ये तो है हमारा जो अप्रोक्स है। बट अगर कैसा हो कि मैं आज आपको पांच ऐसे तरीके बताने वाला हूं जो कि मैंने खुद अपने initial days में यूज़ करे हैं, क्योंकि जब मैंने Blogging स्टार्ट करी थी मेरे Blog से Earning आने में मुझे यहाँ पर डेढ़ दो साल लग गए थे। बट ऐसा नहीं है कि उस डेढ़ दो साल तक मैंने कुछ भी अर्न नहीं करा, अर्न करा था बट उस Blog से अर्न नहीं करा था, उस Blog को यूज करके मैंने अर्न करा था, ठीक है। तो अगर आप भी Blogging कर रहे हो और रही बात अगर आप Blog करते हो और साथ बाय साथ अगर आपका अलग से कुछ काम कर रहे हैं उससे थोड़ी बहुत आपकी Earning आती रहती है तो आपको कहीं ना कहीं मोटिवेशन मिलता है और आप उस Blog पर कंटिन्यूस काम करते रहते हो। तो थोड़ी बहुत Earning, बहुत ज़्यादा नहीं बट हाँ थोड़ी थोड़ी बहुत एक डिसेंट अमाउंट ऑफ Earning होना बहुत ज़रूरी है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको पांच तरीके बताने वाला हूँ जिससे आप अपने Blog को स्टार्ट करने के पहले दिन से ही अपनी Earning स्टार्ट कर सकते हो। और जो मेरा फेवरेट है जिससे आप इंस्टेंटली Earning करना स्टार्ट कर सकते हो वो मैं आपको बताने वाला हूँ वीडियो के बीच में या वीडियो के लास्ट में, उसके लिए आपको वीडियो पूरी देखनी पड़ेगी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपको Affiliate Marketing सीखनी है तो लास्ट मैंने केस स्टडी बनाई थी अपने चैनल पर, कैसे मैंने एक प्रोग्राम से तीन लाख सत्तर हजार से भी ज्यादा अर्न करे हैं। तो अगर आपने ये वाली केस स्टडी नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक है, जाके देख सकते हो। वो सारा मैंने अर्न करा था सिर्फ एक प्रोग्राम से, वो भी Affiliate Marketing से। सो अगर आपको ऐसी और भी सीक्रेट सीखने हैं तो हमारा दस दिन का email based Affiliate Marketing course है, डिस्क्रिप्शन में इस पेज का लिंक मिल जाएगा, यहाँ पे जाओगे आपको काफी सारे Bonuses भी मिलेंगे। नाम डालना है, ईमेल एड्रेस डालना है और यहाँ पर आपको हर दिन एक लेसन मिलेगा जिसमें आपको Affiliate Marketing beginner से एडवांस तक सिखाई जाएगी। और यहाँ पर मैंने अपने Earning प्रूफ और भी बहुत सारी चीजें शेयर कर रखी हैं। तो मेक श्योर फ्री है, एब्सोल्युटली फ्री है, तो मेक श्योर जाके इस ईमेल मार्केटिंग कोर्स को, email based Affiliate Marketing course को आप ज्वाइन करो। सो गाइस चलिए बात करते हैं उन तरीकों की, ठीक है। तो सबसे पहला और सबसे इजी तरीका है कि आपको सर्विस देनी है। सर्विस किस टाइप की? अब देखो, जैसे आप Blog बनाना आपको आता है, राइट? तो आपको जो जो चीजें आती हैं, हो सकता है आपको लोगो बनाना आता हो, हो सकता है आपको यहाँ पर Blog, वर्डप्रेस पर Blog बनाना तो आता ही है, तभी आपने वर्डप्रेस पर अपना एक Blog बनाया है। तो यहाँ पर बहुत सारे, आज के टाइम में भी बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि यहाँ पर Blog बनाना उनको नहीं आता, सीख रहे हैं, तो वहाँ पर लोग ऐसे लोगों को ढूंढते हैं कि भाई कोई हमारा Blog बना के दे दे, रेडी करके दे दे और बस हमें वहाँ पर कंटेंट डालना पड़े और सारा काम। तो उस केस में आप एक आज के टाइम में अगर आप एक अच्छा वर्डप्रेस पर Blog बना देते हो तो चार पाँच हज़ार रुपये आप ईजिली वहाँ से ले सकते हो। चार पाँच हज़ार रुपये तो आप Blog बनाने के ले सकते हो। वहीं अगर आप थोड़ा सा दिमाग लगाओगे, थोड़ी सी स्ट्रेटेजी लगाओगे, तो वहाँ पे आप Affiliate Marketing भी कर सकते हो। कैसे? एक वर्डप्रेस Blog बनाने के लिए हमें क्या चाहिए? एक डोमेन और एक होस्टिंग। अब जो बंदे को वर्डप्रेस Blog बनाना नहीं आता, वो आपके पास आया है, तो जाहिर सी बात है आप उसको बोलोगे कि भाई वर्डप्रेस Blog बनाने के लिए होस्टिंग चाहिए, डोमेन चाहिए। तो आप क्या कर सकते हो, उस बंदे को बोलो, उसको अपना एफिलिएट लिंक दो, जो भी होस्टिंग आपको लेनी है अफोर्डेबल, जैसे भी आपको सही लगे, जो भी होस्टिंग आप प्रमोट कर रहे हो उसको बोलो भाई ये है होस्टिंग का लिंक, यहाँ से जाके आप होस्टिंग ले लो। तो यहाँ पर क्या होगा, आपका डबल बेनिफिट होगा, आपका Affiliate Marketing भी हो गई, ठीक है, एक तरीके से आपने वहां पर उसको होस्टिंग भी भेज दी, वहां से भी आपका थोड़ा कमीशन आया, और दूसरी चीज आपने यहाँ पर Affiliate Marketing करके और दूसरी चीज आपने सर्विस देके यहाँ पर अपना Earning भी कर ली, जो भी चार पांच हजार रुपए, सात हजार, जिस तरीके का आप Blog बनाते हो, जिस तरीके की वैल्यू देते हो, उस तरीके से आप चार्ज कर सकते हो, ठीक है। तो ये मैंने खुद करा है। जैसे कि मैंने बताया इनिशियली क्या होता था कि जब डेढ़ दो साल मुझे लगे अर्न करने में, तब मेरे पास कोई चारा नहीं था, तो मैं भी लोगों को, बहुत सारे ऐसे लोग आज भी लोग आते हैं, बट अब मैं लोगों की वेबसाइट नहीं बनाता हूँ। मोस्टली लोग आते हैं, वेबसाइट बनवाते हैं, जिनको नहीं आता वो भी आते हैं। और मैंने ऐसे टाइम पे यहाँ पे पाँच पाँच छः छः हज़ार रुपये भी चार्ज करे जब मैं Blogging से कुछ अर्न नहीं कर रहा था। तो जो चीज़ आपको आती है वो चीज़ को आप ऑडियंस पे शेयर कर सकते हो। अब आप बोलोगे कि भाई ऐसे लोग मिलेंगे कहाँ से, तो गाइज देखो, Facebook group, Telegram group, Instagram पे ऐसे बहुत सारे ग्रुप्स हैं जहाँ पे लोगों को ऐसी रिक्वायरमेंट होती है। देखा होगा आपने फेसबुक ग्रुप पे भी लोग बोलते हैं मुझे वेबसाइट बनवानी है, मुझे यहाँ पर अपनी वर्डप्रेस पर वेबसाइट बनानी है, मुझे ई कॉमर्स वेबसाइट बनानी है, मुझे शॉपिफाई पे वेबसाइट बनवानी है। तो ऐसे आपको बहुत सारे लोग मिल जाएंगे, उनको आप बस आपको थोड़ी सी मेहनत क्या करनी पड़ेगी, लोगों को अप्रोच करना पड़ेगा, ठीक है। तो गाइज ये था सबसे पहला तरीका, सर्विस सेल करो। दूसरी चीज, अगर कोई और चीज जैसे मैंने जो करी है, मैं वो बता रहा हूँ, जो आपको इसमें जो जो चीजें मैंने करी है वही मैं आपको बताने वाला हूँ। दूसरी चीज, मेरे को एडसेंस अप्रूवल करवाना आता है, ठीक है। तो मैंने अपने टाइम में एडसेंस अप्रूवल भी कराया। उस टाइम पे जब आज से मैं बात करूं दो साल पहले की, उस टाइम पे एडसेंस अप्रूवल के लिए तीन चार पांच हजार रुपए लोग देते थे। और आज के टाइम पे अगर आप किसी से एडसेंस अप्रूवल करवाते हो तो यहाँ पे सौ डॉलर यानी कि सात से आठ हजार रुपए भी लेते हैं। सो अगर आपको आता है कि किसी भी वेबसाइट पे एडसेंस अप्रूवल कैसे लेना है तो आप लोगों को कॉन्टैक्ट कर सकते हो, या फिर और एडसेंस अप्रूवल के लिए तो लोग पागल हैं ग्रुप में, फेसबुक ग्रुप में इतने। और आज के टाइम में भी मुझे बहुत सारी क्वेरी आती है कि भाई मेरा एडसेंस अप्रूवल करवा दो, बट मुझे उसमें थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता है, इसलिए मैं सर्विस नहीं लेता हूँ। अगर मैं चाहूँ तो आज भी वो सर्विस दे के अर्न कर सकता हूँ, बट मुझे उसमें ज़्यादा टाइम लगेगा, उससे बढ़िया मैं बाकी चीज़ें करके अच्छा कमा रहा हूँ, ठीक है। तो आप दूसरी चीज़, जिस भी चीज़ में आप मास्टर हो ना, वो सर्विस देना स्टार्ट करो।
ठीक है। तो पहली चीज जो है वेबसाइट मेकिंग, जो मैंने करी वही चीजें मैं आपको बता रहा हूं। जब मेरे Blog से Earning नहीं हो रही थी तो साइड बाय साइड में ये चीजें कर रहा था, ठीक है। तो पहली चीज मैंने ये करी कि मैंने यहाँ पर लोगों को वेबसाइट बनाने की दी। दूसरी चीज़ मैंने गूगल एड्स एंड सेल करे, चार पाँच हज़ार तीन हज़ार रुपए तक में वहाँ पर उस टाइम पे सेल होते थे, ठीक है। तीसरा जो सबसे ईजी वे है, अब आप Blogging कर रहे हो, तीसरा जो सबसे ईजी वे है वो मेरा पर्सनल फेवरेट है और जो कि मैं आज भी कभी-कभी मन करता है तो कर लेता हूँ या फिर मैंने उसके लिए बंदे रखे हुए हैं। और रियलिटी में ये सबसे बढ़िया है, इसमें आप अच्छा पैसा कमा सकते हो। ये जो तीसरा तरीका है ना, इसमें आप सबसे ज्यादा पैसा कमा सकते हो। तो ये है कंटेंट राइटिंग। अब आप Blog बना रहे हो, अपना Blog पे कंटेंट लिख रहे हो, तो जाहिर सी बात है आपको कंटेंट लिखना कहीं ना कहीं आता है। अब कंटेंट राइटिंग जरूरी नहीं है इंग्लिश में ही होती है, कंटेंट राइटिंग हिंदी में भी आप कर सकते हो, आप इंग्लिश में भी कर सकते हो, कोई रीजनल लैंग्वेज हो उसमें भी कर सकते हो। तो आप अपने Blog पे कंटेंट तो लिख ही रहे हो, और यहाँ पर कंटेंट राइटिंग की आज के टाइम पे जो ब्लॉगर्स होते हैं जिनकी मल्टीपल वेबसाइट होती है, जो मल्टीपल चीज़ों पे काम कर रहे होते हैं, वो कंटेंट राइटिंग नहीं करते। जैसे मैं अपनी बात करूं या कितने भी बड़े-बड़े ब्लॉगर्स ले लो, आज के टाइम में वो खुद से कंटेंट नहीं लिखते। हार्डली वो एक दो या महीने में कभी-कभी जब उनका मन करता होगा तब वो कंटेंट लिखते हैं। तो मेरा भी कुछ ऐसा ही है, मैं यहाँ पर कंटेंट राइटिंग के, जैसे mangesh bhardwaj है मेरा हिंदी वाला Blog, उस पर मैंने एक कंटेंट राइटर हायर करा हुआ है, उसको मैं यहाँ पर सात आठ हजार रुपये महीने के देता हूँ, ठीक है। तो आप देखो सौ डॉलर महीने के तो यहीं से आ गए। उसके बाद मेरा जो blogging QnA है उसके लिए मैंने एक कंटेंट राइटर हायर करा हुआ है इंग्लिश के लिए, उसको मैं और भी ज़्यादा देता हूँ, डबल मान लो आप पंद्रह से सोलह हज़ार रुपये देता हूँ। तो आप देख रहे हो पंद्रह से सोलह हज़ार रुपये यानी कि दो सौ ढाई सौ डॉलर आपके तो यहीं से बन गए, अगर आपको अच्छी कंटेंट राइटिंग आती है। और कंटेंट राइटिंग कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो कि आपको पेट से सीख के आनी पड़ेगी या आपको आनी चाहिए, वो ओवर द टाइम इवॉल्व होती है और जैसे जैसे आप प्रैक्टिस करते रहोगे सीखते जाओगे, ठीक है। कंटेंट राइटिंग एक ऐसी चीज़ है। तो आप क्या करो, बहुत सारे जो ब्लॉगर्स हैं या फिर जिनको आप जानते हो, जिनको आप फॉलो करते हो, उनको मेल कर दो कि भाई आपके लिए मैं ये चीज़ कर सकता हूँ, आपके लिए ऐसा कंटेंट राइटिंग कर सकता हूँ। अब जाहिर सी बात है कोई भी आपको हायर करने से पहले सैंपल मांगेगा, तो सैंपल के रूप में आपको क्या दिखाना है, अपना Blog, कि भाई देखो ये मेरा Blog है, इस पे मैंने कंटेंट लिखा हुआ है और इस तरीके का आपको बढ़िया कंटेंट मिलेगा। है कमाल की चीज़, मैंने इनिशियली इस चीज़ को करा हुआ है और तभी मैं आपको बता रहा हूँ। अब चौथी चीज़ अगर हम बात करें तो इमेज डिजाइनिंग हो गया, तो वीडियो एडिटिंग आप ले सकते हो या फिर ग्राफिक डिजाइनिंग हो गया, तो इस चीज़ से भी आप कमा सकते हो। आपको क्या करना है, सिंपली जो भी अगेन जिन भी लोगों को, जो शुरू की मैंने तीन चीज़ें बनाई ना, website designing, AdSense approval service और कंटेंट राइटिंग, ये तीनों चीज़ें तो मैंने खुद करी हैं।
तो मैं आपको बता रहा हूँ, और इनसे मैंने कमाया है जब मेरे Blog से Earning नहीं हो रही थी। तीनों चीज़ें मैंने करी हैं। चौथी चीज़, आप ग्राफिक डिजाइनिंग या वीडियो एडिटिंग कर सकते हो कि आप लोगों को जैसे अब जैसे मेरा यूट्यूब चैनल है तो मैंने अभी तो एक यूट्यूब चैनल है मेरा, तो मैं यहाँ पर खुद से कर लेता हूँ एडिटिंग वगैरह, ठीक है, इतना मेरे पास टाइम रहता है। बट जहाँ पर लोग मल्टीपल काम करते हैं, बड़े बड़े मल्टीपल यूट्यूब चैनल्स हैं या फिर उनको एडिटिंग का टाइम नहीं मिलता, वो एडिटर हायर करते हैं। और ट्रस्ट मी, एक बढ़िया एडिटर बीस तीस हज़ार रुपये ईजिली अर्न करता है। एक बढ़िया एडिटर मैं बता रहा हूँ, बीस तीस हज़ार रुपए मंथली आराम से। अगर वो एडिटिंग में एक्सपर्ट है, प्रो लेवल है, तो लोग उसको चालीस पचास साठ हज़ार तक भी पे करते हैं। वो डिपेंड करता है आपकी स्किल पर। ये जितने भी तरीके मैं बता रहा हूँ ना, content writing, Google AdSense approval, website designing या फिर वीडियो एडिटिंग, इमेज डिजाइनिंग, ये सारे आपकी स्किल के ऊपर मैटर करता है। तो अगर आप इन स्किल को मास्टर कर लेते हो तो आप यहाँ पर लाखों भी कमा सकते हो। अगर आप इसको एक नॉर्मल लेवल पे सीख लेते हो तो आप यहाँ पर हजारों भी कमा सकते हो, दस बीस हज़ार। अगर आप इसको बढ़िया लेवल पे सीख सकते हो तो आप इससे साठ सत्तर अस्सी हज़ार भी कमा सकते हो। तो ये थी चौथी चीज़। पांचवी चीज़ अगर मैं बात करूं यहाँ पर, जब आपका Blog बन जाता है थोड़ा बहुत, इतने टाइम में आप ये चार चारों चीज़ें सर्विस करते हो, उसके बाद जब आपका Blog इतने टाइम में मैं मान के चलता हूँ थोड़ा बहुत आपका Blog बन गया होगा, उस पर ट्रैफिक आने लग गया होगा। पांचवी चीज़ और बेस्ट है स्पॉन्सरशिप। ट्रस्ट मी, आपका Blog बनता है तो स्पॉन्सरशिप आने लगती है, और आज के टाइम में मेरे को अच्छी खासी स्पॉन्सरशिप आती है। वेबसाइट के लिए, यूट्यूब के लिए भी आती है, बट यूट्यूब पे मैं ज़्यादा लेता नहीं हूँ। वेबसाइट के लिए आती है और उनके लिए मैं आराम से डेढ़ सौ दो सौ डॉलर एक बैकलिंक का, एक स्पॉन्सर्ड पोस्ट का चार्ज करता हूँ। तो बहुत ही अमेजिंग तरीका है। डेफिनेटली ये पांच चीज़ें हैं जो आपको करनी चाहिए, जिसकी मदद से आप शुरू के महीने में ही Blog स्टार्ट करने के पहले दिन से ही, पहले महीने से ही Earning करना स्टार्ट कर सकते हो। और ये चीज़ें मैंने करी हैं तभी आप लोगों को बता रहा हूँ। एडसेंस अप्रूवल कोई बड़ी बात नहीं है, आपको कंटेंट पे फोकस करना है। अगर आप वर्डप्रेस पर Blog बना सकते हो तो website designing, website creation, WordPress पर Blog बनाना भी आपको आता है। अगर आप अपना Blog पे काम कर रहे हो तो डेफिनेटली कंटेंट खुद लिखोगे शुरू में, तो कंटेंट राइटिंग भी आपको आती होगी, ठीक है। और उसके बाद वेबसाइट पे जो इमेजेस, फीचर इमेज बनाते हो तो आपको image creation, website image creation, graphic designing भी थोड़ी बहुत आती होगी। बस आपको करना क्या है, आपको देखना है कि कौन सी स्किल में आपको ज़्यादा नॉलेज है, आपको उस एक स्किल में मास्टर करना है एंड उस स्किल पे आप धमाकेदार काम कर सकते हो। फाइबर या फ्रीलांसर वाली जैसी वेबसाइट है उन पे ज्वाइन करो, वहां पे स्किल को सेल करो एंड वहां से कमा सकते हो। जब तक आपका Blog ग्रो नहीं होता, जब तक आप Blog से कमाने नहीं लग जाते। जब आपको लगे कि हाँ भाई Blog से मैं अच्छा खासा कमा रहा हूँ, इसमें ज़्यादा टाइम देने की ज़रूरत है मुझे, तो आप उस चीज़ को छोड़ के Blog पे फोकस करने लग जाओ। ये एग्जैक्टली यही चीज़ मैंने करी है। शुरू में जब डेढ़ दो साल मेरी Blog से Earning नहीं हो रही थी, ये सारी सर्विसेज मैं देता था। और उसके बाद जब लगा कि हाँ भाई Blog पे मेरे को रेवेन्यू दिखने लग गया है, इन सब चीज़ों में ज़्यादा टाइम लग रहा है, तो मैंने वो छोड़ के Blog पे फोकस कर दिया और आज एक बढ़िया लेवल पे मैं हूँ। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, आपको समझ में आया होगा कि Blog से पहले दिन से ही या पहले महीने से ही कैसे आप अर्न करना शुरू कर सकते हो। वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना, और मैंने Affiliate Marketing से कैसे 3,70,000 से भी ज़्यादा अर्न करे एक प्लेटफॉर्म से, उसकी केस स्टडी डिस्क्रिप्शन में है, ऊपर आई बटन में जाके देख लेना। और मिलता हूँ आपसे एक और नई एक्साइटिंग वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care, have fun.